बस ये सिंपल, एक सिंपल सी बात है, वो आपने समझ लिया, आपको इसमें कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा। आगे इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस में हम देखते हैं प्रॉपर्टीज़। तो ये आ, सबसे पहली प्रॉपर्टी मैं आपको बताता हूँ, और ये प्रॉपर्टी है साइन इनवर्स साइन थीटा, ठीक है। Sine inverse sine theta is equal to theta if theta जो है रिस्ट्रिक्शन क्या होना चाहिए, माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू के बीच में लाई करना चाहिए, अदरवाइज नहीं, ठीक है। इस बात का हमें ध्यान रखना है। Sine inverse sine theta is always theta अगर थीटा जो है इस इंटरवल के बीच में है, अदरवाइज नहीं। इसी तरह से cos, cos inverse cos theta, ये थीटा हो जाएगा, लेकिन कॉस जो है क्या होना चाहिए, थीटा की रेंज क्या है, हाँ जीरो से लेके पाई। तो अगर ये एंगल जीरो से लेके पाई के बीच में है फिर तो कॉस इनवर्स कॉस थीटा जो है थीटा होगा। अगर ये एंगल जीरो से पाई यानी जीरो से 180 के बीच में नहीं है तो फिर मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे उस एंगल को पहले जीरो से 180 के बीच में लाना पड़ेगा, फिर मैं यह फॉर्मूला लगा सकता हूँ। Same is with sine, same is with tan, cot, जो भी है, ठीक है। अच्छा, टैन, अगर हम टैन की बात कर रहे हैं तो ये हो जाएगा tan inverse tan theta will be theta. यहाँ पे थीटा जो है इसका इंटरवल क्या है टैन का, हाँ माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू, जहाँ पे हम पाई बाय टू को एक्सक्लूड करते हैं, है ना। ये रेंज जो, ये सारी की सारी रेंज है जो आपको बताई थी प्रीवियस क्लासेस में, ठीक है। हमें ये क्वेश्चंस करते टाइम इन इंटरवल्स का ध्यान रखना है कि ये जो एंगल है ना ये इनके बीच में ही पड़ना चाहिए। और ये मैंने तरीका भी बताया था कि भाई साइन, टैन और कोसेक ये एक कैटेगरी है, माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू वाली कैटेगरी है। कॉस, कॉट और सेक ये एक कैटेगरी है जो जीरो से पाई वाले इंटरवल में पड़ती हैं। हाँ, ओपन है, क्लोज है, माना उसमें स्क्वायर ब्रैकेट लगेगा या सिंपल ब्रैकेट लगेगा, उसमें आ, क्या ऐड होना है क्या सब्ट्रैक्ट होना है वो फिर फंक्शन पे डिपेंड करता है। अब जैसे कॉस तो देखो जीरो भी ले सकते हैं, पाई भी ले सकते हैं। टैन में हम 90 और माइनस नाइन्टी नहीं ले सकते हैं, साइन में 90 और माइनस नाइन्टी ले सकते हैं। तो ये उस फंक्शन पे डिपेंड करता है, है ना, कि अगर वो कहीं पे अनडिफाइन है तो हम उसको नहीं लेंगे। ये हो गया। Similarly cot, cot inverse cot theta, ये थीटा होगा अगर थीटा क्या है, थीटा जो है जीरो से लेके पाई इसमें लाई करना चाहिए, ठीक है। अदरवाइज अगर जीरो से पाई के बीच में नहीं है तो मुझे उसे लाना पड़ेगा। आज हम वो तरीका भी देखेंगे कि इसको कैसे इस इंटरवल में लेके आए, ठीक है, अगर ये इसके बियॉन्ड है तो। अच्छा, कॉट के बाद सेक इनवर्स सेक theta and that will be again theta if uh, क्या है सेक सेक जो है कॉस वाली कैटेगरी में आता है, यानी कि ये भी हो जाएगा ज़ीरो से लेके पाई, ठीक है। अच्छा ज़ीरो से लेके पाई कॉस सेक ज़ीरो पे डिफाइंड है, सेक पाई पे भी डिफाइंड है, लेकिन 90 पे ये अनडिफाइंड है, तो इसका इंटरवल हो जाएगा, है ना। हम कैसे करेंगे देखो, देख लो ना भाई, ये जो दो एक्सट्रीम लिमिट्स है वो तो मुझे पता ही है। अब ज़ीरो पे भाई कॉस ज़ीरो वन होता है, तो सेक ज़ीरो क्या होगा, वन होगा। अच्छा इसी तरह से ज़ीरो अगर डिफाइंड है तो वन एटी भी डिफाइंड होगा, तो सेक तो ये दोनों लिमिट्स में डिफाइंड है, इसका मतलब वो 90 पे अनडिफाइंड होना चाहिए, तो हमने 90 जो है हटा दिया, दैट्स इट। अच्छा अब cosec, cosec inverse cosec theta, this will be theta. ये थीटा कहाँ पे लाई करना चाहिए, कोसेक का इंटरवल क्या है, कोसेक जो है देखिए टैन और साइन वाली कैटेगरी में आता है, यानी माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू। अब देखिए कोसेक जो है आपको याद रखना है, देखिए टेंथ क्लास में हमने टेबल याद की है ना, तो वो टेबल के हिसाब से आप देखिए कोसेक कहाँ पे अनडिफाइंड है देखना है, तो देखिए साइन जीरो इज जीरो, इसका मतलब कोसेक जीरो जो है अनडिफाइंड है, तो माइनस नाइन्टी से नाइन्टी ये तो आप सारा का सारा ले सकते हो, बस इसमें से आपको ज़ीरो हटाना होगा, ठीक है, ऐसे ही बताया था ना। ये हो गई फर्स्ट प्रॉपर्टी। इस पे बेस्ड क्या क्वेश्चंस आएंगे वो हम देखते हैं, उनको कैसे सॉल्व करना है वो हम देखते हैं, उसका कोई शॉर्ट ट्रिक हाँ वो भी हम देखेंगे। अब मैं कुछ क्वेश्चंस लेता हूँ, जैसे मान लीजिए आपको बोला है sine inverse sine let's say pi by three, ठीक है, ये कितना होगा। अब मुझे देखना है ये उस इंटरवल में लाई करता है या नहीं करता है, ठीक है। अच्छा साइन का इंटरवल क्या है, माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू। अब देखिए कई बार क्या होता है बच्चों को पाई में ना कंफ्यूजन होता है कि ये <clears throat> pi by three pi by two भाई ये उसमें लाई कर रहा है नहीं कर रहा है, कंफ्यूजन होता है ना। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, इसको ना एंगल में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है, डिग्रीज में कन्वर्ट करते हैं और फिर देख लेते हैं, ठीक है। भाई मुझे समझ में आना चाहिए, दैट इज़ मोर इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है, पाई जो है 180 डिग्री होता है, इलेवेंथ क्लास में हमने पढ़ा हुआ है। पाई बाई टू हो जाएगा 90 डिग्री, तो माइनस नाइन्टी से लेके 90 के बीच में होना चाहिए इसको। अच्छा पाई बाई थ्री कितना होगा, one eighty upon three, one eighty upon three यानी सिक्सटी। क्या सिक्सटी इसमें लाई करता है? बिल्कुल लाई करता है, और लाई करता है तो मुझे कुछ नहीं करना है, सीधे सीधे आंसर लिखना है, ठीक है ना। सॉरी पाई बाई थ्री है ये, लाई करता है तो मुझे आंसर लिखना है, और तो कुछ करना नहीं है, ठीक है। तो लाई करता है वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब नहीं करता है तो उसको लाना कैसे है वो हम देखेंगे। तो ये तो हो गया। और इसमें जब भी आपको नहीं समझ में आए कि ये उस, उसके पर्टिकुलर इंटरवल में लाइक करता है या नहीं करता है, उसका सिंपल सा तरीका आप क्या कीजिए कि आप ये जितने भी पाई के फॉर्म में है इसको आप डिग्री में कन्वर्ट कर लीजिए, जहाँ जहाँ पाई है उसकी जगह आप 180 डाल के उसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। ऐसे तो आप लोग को याद ही हो गया होगा कि पाई बाई टू मतलब 90, पाई बाई थ्री मतलब 60 एंड सो ऑन।
तो ऐसे करके देखने में आपको ज़्यादा बेटर समझ में आ जाएगा। लेट्स से आपको बोला है cos let's say inverse two pi by three, ठीक है। अब कॉस के इंटरवल क्या है, हाँ अभी हमने समझा था ज़ीरो से लेके पाई है, माना कॉस जो है ज़ीरो से वन एटी के बीच में आ, मिलना चाहिए। कॉस इनवर्स सॉरी कॉस, ये क्वेश्चन है, ठीक है, cos of cos inverse cos two pi by three. अब मुझे कंफ्यूजन है कि ये टू पाई बाई थ्री इसमें लाई करता है या नहीं करता है, ठीक है ना। ये फ्रैक्शंस जब आते हैं ना बड़ा कंफ्यूजन होता है। हालांकि ऐसे दिख रहा है मेरे को, देखिए ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, टू अपॉन थ्री है, तो ऑब्वियसली इसमें लाई करेगा, लेकिन कई बच्चों को इसमें कंफ्यूजन होता है। तो ज़्यादा बेटर है आप क्या कीजिए, इसको पाई के फॉर्म के बजाय आप डिग्री यानी वन एटी, ज़ीरो और वन एटी लिख लीजिए। अच्छा टू पाई बाई थ्री तो two into one eighty by three या फिर वन एटी बाई थ्री यानी सिक्सटी, तो आप टू इंटू सिक्सटी लिख लीजिए विच इज़ वन ट्वेंटी। अब अब मुझे ज़्यादा बेटर समझ में आएगा क्या वन ट्वेंटी ज़ीरो और वन एटी के बीच में है या नहीं, बिल्कुल है, तो फिर इसका आंसर जो है straight forward two pi by three आ जाएगा, ठीक है ना। ऐसे ही मान लीजिए आपको बोला cos inverse cos three pi by four, अब थ्री पाई बाई फोर का मतलब है थ्री इंटू फोर्टी फाइव, ठीक है, ये कितना हो जाएगा वन थर्टी फाइव, ठीक। अब क्या वन थर्टी फाइव ज़ीरो और वन एटी के बीच में लाई करता है, तो बिल्कुल लाई करता है। तो मैं cos inverse cos three pi by four को सिर्फ थ्री पाई बाई फोर लिख लूँगा। तो जब मुझे कोई ऐसी वैल्यू मिलती है जो इंटरवल में लाई करता है तो नो प्रॉब्लम एट ऑल, ठीक है। और <clears throat> अगर मेरे को समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्या उस इंटरवल में लाई कर रहा है नहीं कर रहा है, तो आप पाई को हटाओ, उसको डिग्री में चेंज कर लो, वो प्रॉब्लम भी ख़त्म, वो कन्फ्यूजन भी ख़त्म, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं कि अगर इंटरवल में लाई नहीं करता है तब क्या करें। चलिए अब फॉर एग्जांपल आपको क्वेश्चन दिया हुआ है sine inverse sine two pi by three, अब क्या किया जाए। तो देखिए टू पाई बाय थ्री इंटरवल में लाई नहीं करता है, कैसे? अब देखिए साइन का इंटरवल क्या है, साइन की रेंज क्या है, pi by minus pi by two से लेके पाई बाय टू, अगर ये नहीं समझ में आ रहा है तो माइनस नाइन्टी से लेके नाइन्टी, इसके बीच में जो है साइन लाई करता है, ठीक है। अच्छा टू पाई बाई थ्री मतलब two into pi by three होता है सिक्सटी, तो टू सिक्स ये हो गया वन ट्वेंटी। क्या वन ट्वेंटी माइनस नाइन्टी और नाइन्टी के बीच में लाई करता है? नहीं करता, ये नाइन्टी से ज़्यादा है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इस टू पाई बाई थ्री को नाइन्टी के बीच में लेके आना है, ठीक है। ये कैसे किया जाए, तो इसके लिए देखिए मैं कुछ दो तीन चीज़ें बता रहा हूँ। ये दो तीन चीज़ें अगर आप समझ लेंगे ना तो ये जितने भी इंटरवल वाले क्वेश्चन है जो लाइन नहीं करता है, हाँ, वो आप बहुत ईजिली कर सकते हैं, ठीक है। बस ये सिंपल, एक सिंपल सी बात है, वो आपने समझ लिया, आपको इसमें कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा। तो अब देखते हैं इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे। अब <clears throat> क्योंकि इस इंटरवल में लाई नहीं करता है तो देखिए ये क्वाड्रेंट है। अब जितने भी इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस हैं, हाँ, हमने ये देखा कि ये थर्ड क्वाड्रेंट तो ऑल टुगेदर किसी में भी नहीं है, फर्स्ट एंड सेकंड या फर्स्ट एंड फोर्थ है, ठीक है। फोर्थ में हम सारे एंगल्स नेगेटिव लेते हैं, ये तो हमने स्टार्टिंग में समझ लिया था। अच्छा, अब जब लाई करता है ये भी हमने देखा कोई प्रॉब्लम नहीं है, इजीली आंसर आ जाएगा। जब लाई नहीं करता है तो मुझे लाना है, ठीक। अच्छा, जितने भी ये जो फंक्शंस है ना, लाइक साइन, ठीक है, अब कैटेगरी बना लेते हैं, चलिए साइन, टैन एंड कोसेक, ठीक है, ये तीन इनवर्स फंक्शन एक कैटेगरी हो गए, and cos, cot and sec ये एक कैटेगरी हो गए, ठीक है। अच्छा, अब हम समझते हैं साइन, टैन, कोसेक जो है वो ये दो इंटरवल में है, कॉस, कॉट, सेक जो है वो ये दो इंटरवल में है। अच्छा, अगर हम ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज की बात करें तो जितने भी ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज हैं वो दो क्वाड्रेंट होंगे जिसमें पॉजिटिव होंगे और दो क्वाड्रेंट होंगे जिसमें नेगेटिव होंगे। जैसे कि, अ, हमने इलेवेंथ में पढ़ा है all sine, tan and cos, ठीक है, ये हमने पढ़ा हुआ है all sine, tan, cos. Sine का रेसिप्रोकल कोसेक, टैन का रेसिप्रोकल कॉट, कॉस का रेसिप्रोकल सेक। अब देखिए यहाँ पे कॉस पॉजिटिव है, यहाँ पे कॉस पॉजिटिव है, ये दो इंटरवल में नेगेटिव है, है ना, सॉरी दो क्वाड्रेंट में नेगेटिव है। अच्छा, टैन यहाँ पे पॉजिटिव है, यहाँ पे पॉजिटिव है, टैन यहाँ नेगेटिव है, टैन यहाँ नेगेटिव है, साइन यहाँ पॉजिटिव है, यहाँ पॉजिटिव है, साइन यहाँ नेगेटिव है, यहाँ नेगेटिव है, एंड सो ऑन, है ना। किसी भी रेशियो के लिए मैं देखूँ तो दो इंटरवल है जहाँ वो प्लस है और, अ, सॉरी दो क्वाड्रेंट है जहाँ वो प्लस है और दो क्वाड्रेंट है जहाँ पे वो माइनस है। तो अब इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे, तो, अ, सबसे पहला काम मुझे क्या करना है कि मैं जो भी दिया हुआ है ना पहले उसको देखूं वो कहाँ पे है। तो मुझे यहाँ पे टू पाई बाई थ्री यानी वन ट्वेंटी मिला है। अब मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है। ये वैल्यू निकालना लाइक साइन वन ट्वेंटी वट एवर, ये हमने इलेवेंथ क्लास में सीखा हुआ है कि sine one twenty degree can be written as, अब देखिए वन ट्वेंटी यहाँ कहीं पे है, ये मुझे मालूम है, तो sine one twenty can be written as sine of one eighty minus sixty, है ना। ये इलेवेंथ क्लास में हमने समझा हुआ है, one eighty minus sixty is one twenty, और मुझे ये मालूम है कि साइन वन एटी माइनस थीटा होता है साइन थीटा, ठीक है ना। साइन वन एटी माइनस थीटा होता है साइन थीटा, राइट, ये हमने समझ लिया। अच्छा, मतलब मुझे साइन टू पाई बाई थ्री यानी कि साइन वन ट्वेंटी किसके इक्वल मिलना चाहिए, sine one twenty should be equal to sine sixty degree. बात समझ में आ गई? हाँ, अब <clears throat> जो मुझे मिल रहा है, लाइक ये 120 है, वो यहाँ कहीं पे मिल रहा है। यहाँ पे मुझे मालूम है साइन पॉजिटिव है, लेकिन साइन का इंटरवल जो है वो कहता है कि साइन मुझे या तो यहाँ मिले या तो यहाँ मिले। अब इन दोनों में लाइक साइन इनवर्स जो है, मुझे मालूम है साइन इनवर्स यहाँ पॉजिटिव मिलेगा, यहाँ नेगेटिव मिलेगा। अब मुझे देखना है कि इसकी वैल्यू पॉजिटिव है कि नेगेटिव। अब इसकी वैल्यू क्योंकि मुझे पॉजिटिव मिल रही है, मतलब इसका इक्विवेलेंट मुझे फर्स्ट क्वाड्रेंट में देखना है, ठीक है। तो साइन 60 का इक्विवेलेंट क्या होगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में? साइन 60 ही होगा, ऑब्वियसली फर्स्ट क्वाड्रेंट की ही वैल्यू है, ठीक है। तो मैं इसको सीधे सीधे क्या लिख लूंगा, sine inverse sine two pi by three is equal to sine of sixty लिखूंगा। 60 का मतलब क्या है, पाई बाय थ्री है, ठीक है। तो साइन हटा दीजिए, सॉरी, ठीक है। तो sine inverse sine two pi by three मुझे क्या मिल जाएगा, डायरेक्टली आप पाई बाय थ्री लिख लीजिए, ठीक है। हाँ, मुझे यहाँ पे टू पाई बाय थ्री मिल रहा था, लेकिन मुझे मालूम है टू पाई बाय थ्री का साइन पॉजिटिव होता है और टू पाई बाय थ्री माना साइन सिक्सटी के इक्वल होता है। साइन सिक्सटी यहाँ पॉजिटिव है तो हमने यहाँ पे साइन सिक्सटी लिख लिया, ठीक है। ये हो गया। जस्ट अभी जो आपने बात समझी वो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का बेसिकली ट्रिक है, ठीक है। अब इसका एक्चुअल मेथड जो है वो मैं आपको बताऊंगा। देखिए मोस्टली ये जो क्वेश्चन आते हैं ना इस टाइप के, ये वन मार्कर क्वेश्चन होते हैं जहाँ पे वो they are interested in your answer, ठीक है। आपको आंसर निकालने से मतलब होता है, वन मार्कर क्वेश्चन में आप क्या वर्किंग नोट दोगे ये सोच के जो है ना इसमें सीधे सीधे आंसर लिख सकते हैं। तो आंसर निकालने का तरीका मैंने आपको बता दिया जो वन मार्कर क्वेश्चन के लिए बहुत बढ़िया है। बट फिर भी इसका तरीका अगर आपको देखना है, ठीक है ना। अब तरीका ये है कि इसको हम लिख लेंगे साइन इनवर्स, ठीक है, जिसमें हमें स्किल चाहिए, है ना, और वो है साइन। अब जैसे टू पाई बाई थ्री को मैं लिख लूँगा sine of pi minus pi by three, ठीक है, क्योंकि pi minus pi by three वापस यही होता है सॉल्व करने से, ठीक है। अब sine pi minus pi by three यानी साइन वन एटी माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा, ठीक। इसको साइन और साइन अब हट जाएगा क्योंकि पाई बाई थ्री उस इंटरवल में आ रहा है, सिक्सटी जो है माइनस नाइन्टी और नाइन्टी के बीच में आ रहा है, तो इसका आंसर पाई बाई थ्री होगा। तो ये था इसका एक्चुअल तरीका, या हम बोल सकते हैं जो ओरिजिनल मेथड या जो ट्रेडिशनल मेथड है, ठीक है। लेकिन वो हमने जो उसका आंसर निकाला कैसे, अच्छा अब मैं और एग्जांपल दूंगा ताकि ये चीज़, ये जो ट्रिक है ये आपको और अच्छे से क्लियर हो क्वेश्चन सॉल्व करने का, ठीक है। और <clears throat> कोई भी क्वेश्चन आप बहुत ईजीली कर सकते हो इस मेथड से, ठीक है। लेट्स से आपको क्वेश्चन दिया हुआ है tan inverse tan three pi by four, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। अब मुझे सबसे पहले तो tan के इंटरवल देखने हैं, तो tan का इंटरवल है माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू। अगर पाई नहीं समझ में आता है तो हम माइनस नाइन्टी से लेके नाइन्टी लिख लेते हैं, ठीक है, मेरे समझने के लिए।
एग्जाम में भले हम पाई बाई टू से माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू लिखें, क्वेश्चन प्रैक्टिस करते टाइम हम ये चीज़ों का थोड़ा हेल्प ले लें ताकि मुझे क्वेश्चन समझ में तो आए करना कैसे। अच्छा, थ्री पाई बाई फोर मतलब three into one eighty upon four या थ्री इंटू फोर्टी फाइव जो कि वन थर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। अब ये वन थर्टी फाइव जो है <clears throat> सॉरी वन थर्टी फाइव जो है माइनस नाइन्टी और नाइन्टी के बीच में लाई नहीं करता है, ठीक है। तो अब इस वन थर्टी फाइव को मुझे क्या करना है, माइनस नाइन्टी और नाइन्टी के बीच में लाना है। तो हम एक काम करते हैं, क्वाड्रेंट बनाते हैं। अब मुझे मालूम है कि <clears throat> टैन इनवर्स देखो या तो यहाँ मिलना चाहिए मुझे या तो यहाँ मिलना चाहिए। अच्छा, अब टैन यहाँ पे नेगेटिव होता है, यहाँ पे नेगेटिव होता है, ठीक है, यहाँ पे नेगेटिव होता है, यहाँ पे नेगेटिव होता है। 135 मतलब ये वाला क्वाड्रेंट, यहाँ पे टैन क्या होगा, नेगेटिव। तो मतलब मुझे जो आंसर चाहिए वो इस क्वाड्रेंट का चाहिए, क्योंकि देखो आपको आंसर टैन के लिए इन दोनों में से किसी एक क्वाड्रेंट में निकालना है। पॉजिटिव है तो इस क्वाड्रेंट में से निकालना है, नेगेटिव है तो इस क्वाड्रेंट में से निकालना है। अब हम क्या करेंगे, टैन जैसे कि 135 है, इलेवेंथ क्लास में हमने समझा हुआ है इसको हम कैसे निकालते हैं। आप 135 जो है 180 के आसपास है, तो मैं इसको लिख लूँगा टैन 180 माइनस, आप क्या करोगे 180 और 135 का डिफरेंस निकालोगे आपको 45 मिलेगा, ठीक है ना। 180 और 135 माइनस कीजिए आपको 45 मिलेगा। इलेवेंथ में यही समझा था हमने। हाँ, जो भी एंगल निकालना है उसको देखो, अब देखो जैसे 135 इस क्वाड्रेंट में पड़ रहा है ना, इसको या तो 90 प्लस समथिंग लिखना पड़ेगा या 180 माइनस समथिंग लिखना पड़ेगा। हम प्रेफर करते हैं 180 और 360, क्योंकि इसमें जो है ना कंपैरेटिवली लाइक टैन जो है वापस टैन मिलता है। 90 और 270 में क्या होता है, टैन जो है कॉट बनता है, तो झंझट से बचने के लिए हमने इसको ऐसे लिख लिया। अच्छा, tan 180 minus theta is minus tan theta, इसको मैं लिख लूँगा माइनस टेन फोर्टी फाइव, ये हो गया, ठीक है ना, माइनस टेन फोर्टी फाइव हो गया। अब माइनस टेन फोर्टी फाइव इतना तो हमने समझ लिया कि मुझे इसका आंसर क्या मिल रहा है, माइनस टेन फोर्टी फाइव। अच्छा, अब एंगल यहाँ पे क्या मिला है, 45। आपने करना क्या है, आपको आंसर चाहिए। देखिए जितनी भी ये वाली कैटेगरी है, यानी माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू वाली कैटेगरी, ठीक है, इस कैटेगरी में कौन कौन आता है, टेन आता है, साइन आता है और कोसेक आता है। ये कैटेगरी मिले तो उसमें देखो पहले तो आपने समझा कि वो आ, इसका इक्विवेलेंट मुझे क्या मिल रहा है, टेन फोर्टी फाइव मिल रहा है, और इसके बाहर माइनस साइन है। आप कुछ नहीं करोगे, जब भी ये कैटेगरी वाला आपको वैल्यू मिले, क्वेश्चन मिले जो इस कैटेगरी में है, माइनस नाइन्टी से नाइन्टी वाली कैटेगरी में है, आपने जो भी एंगल निकाला है ना, हाँ, उस एंगल को सामने लिखो। अब देखिए 45 डिग्री का मतलब है पाई बाय फोर और उसमें सिर्फ एक माइनस साइन लगा दो, कहानी खत्म। मतलब इसका आंसर डायरेक्टली मैंने लिख दिया माइनस पाई बाय फोर, ठीक है ना। Tan inverse tan three pi by four is equal to minus pi by four, मैंने डायरेक्टली निकाल लिया। ये थोड़ी सी प्रैक्टिस के साथ, देखिए समझाने में टाइम लग रहा है, लेकिन एक बार प्रैक्टिस हो गई, आप डायरेक्टली आप क्वेश्चन देखोगे और उसको फटाफट आंसर निकालोगे।
ओके, अच्छा ये हो गया, हम्म, ये हमने समझ लिया। अब इसके बाद एक और एग्जांपल लेते हैं, let's say cos seven pi by six, ठीक है, सेवन पाई बाय सिक्स, ये हमें क्वेश्चन दिया हुआ है। अब देखिए कॉस का इंटरवल क्या है, सबसे पहले तो ज़ीरो से लेके पाई के बीच में मुझे इसकी वैल्यू मिलनी चाहिए। ज़ीरो से लेके पाई का क्या मतलब है, ज़ीरो से लेके वन एटी, मतलब मुझे ज़ीरो से वन एटी के बीच में मिलना चाहिए। क्या ये ज़ीरो से वन एटी के बीच में है? तो ये seven into pi by six यानी कि थर्टी करूँगा तो मुझे टू हंड्रेड टेन मिलेगा। ऑब्वियसली आउट ऑफ रेंज हो रहा है ये, ठीक। क्या किया जाए, अब दोबारा से मैं क्या करता हूँ कि मुझे मालूम है कॉस मुझे या तो यहाँ चाहिए या तो यहाँ चाहिए, ठीक। कॉस यहाँ पे नेगेटिव है, यहाँ पे पॉजिटिव है। अच्छा, अब टू हंड्रेड टेन मतलब वो यहाँ कहीं पे होगा थर्ड क्वाड्रेंट में। कॉस ये दो इंटरवल्स हैं जहाँ नेगेटिव है। अच्छा, अब इस टू हंड्रेड टेन को हम सॉल्व करते हैं। देखिए कॉस टू हंड्रेड टेन, इलेवेंथ में हमने समझा हुआ है टू हंड्रेड टेन यहाँ पे है ना, तो वन एटी प्लस समथिंग होना चाहिए। तो मैं इसको लिख लेता हूँ कॉस वन एटी प्लस, ठीक है, कितना डिफरेंस आ रहा है थर्टी का, तो one eighty plus thirty is two hundred ten, ऐसे ही है, वन एटी प्लस थर्टी, हाँ यही हो रहा है। ओके, अब कॉस वन एटी प्लस थीटा क्या होता है, मुझे मालूम है कॉस वन एटी प्लस थीटा होता है माइनस कॉस थीटा, ठीक है ना, cos one eighty plus theta is minus cos theta. Theta की जगह हमारे पास क्या है, थर्टी है, माइनस कॉस थर्टी मिल गया ना, माइनस कॉस थर्टी मिल गया ना। आपने करना क्या है, देखो माइनस मिल रहा है। अब ये, ये जो फंक्शन है, सॉरी कॉस इनवर्स, ये क्वेश्चन था, ठीक है, I am really sorry, मैंने ये आधा ही क्वेश्चन लिखा था। तो क्वेश्चन मेरे पास ये है cos inverse cos seven pi by six कितना होगा, ठीक है, कॉस सेवन पाई बाय सिक्स नहीं निकालना, वो आप कर सकते हो, इलेवंथ का क्वेश्चन है वो तो। अच्छा, माइनस कॉस थर्टी मुझे मिल गया। अब ये जो कॉस है ये सेकेंड कैटेगरी में फॉल करता है, मतलब जो जीरो से वन एटी वाली कैटेगरी है, है ना, जीरो से पाई वाली कैटेगरी में हमारे पास कॉस इनवर्स आता है, कॉट इनवर्स आता है एंड सेक इनवर्स आता है, ठीक है। तो जब भी मुझे इस कैटेगरी का कोई क्वेश्चन मिले, मैं क्या करूँगा, मैंने उसका क्वाड्रेंट ढूंढ लिया, उसका मतलब वैल्यू मैंने देख लिया कि माइनस कॉस थर्टी आ रहा है। इस पीछे वाले क्वेश्चन में हमने क्या किया था, जो first category minus pi by two से पाई बाय टू में हमने क्या किया था, जो भी एंगल मुझे मिलता था उसके आगे सिर्फ एक माइनस साइन लगा देता था। अगर माइनस मिलता है तो मैं एंगल के आगे माइनस साइन लगाता था। सेकेंड कैटेगरी में जो भी एंगल मिले उसको पाई माइनस लिख दो बस, है ना, या वन एटी माइनस लिख दो। यानी मुझे थर्टी मिला है ना, तो मैं इसकी इसका जो आंसर है मैं क्या लिखूंगा, वन एटी माइनस थर्टी लिख दूंगा सीधे सीधे। यानी कि पाई माइनस थर्टी कितना होता है, pi by six, five pi by six, यही आ रहा है ना। तो इसको हमने डिग्री में किया तो मुझे वन है ना वन फिफ्टी मिल रहा था, पाई में किया तो मैंने ये लिख लिया। तो cos inverse cos seven pi by six मेरे पास फाइव पाई बाय सिक्स आ जाएगा। That is my final answer, end of the story, ठीक है ना, ये हो गया। अब इसका हम जो ट्रेडिशनल तरीका है वो देख लेते हैं कि ये तो हमने इसको देखा, अब ट्रेडिशनल तरीका इसका ऐसे होता है कि कॉस इनवर्स कॉस, इसको हम लिखते हैं two pi minus five pi by six, ठीक है, ऐसे लिखते हैं क्योंकि सिक्स टू ज़ा twelve, twelve minus five is seven. अब cos two pi minus theta क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, तो यानी cos five pi by six हो जाएगा। अब क्योंकि cos five pi by six तो इंटरवल में लाई करता है तो इसको हम फाइव पाई बाय सिक्स लिख लेंगे, ठीक है। अब ये सोचने में देखो बड़ा टाइम लग रहा है, लेकिन यहाँ पे हमने क्या किया, इसको सिर्फ देखा इसकी वैल्यू कितनी है, ठीक है, उसको पाई माइनस करके निकाल लिया। बात समझ में आई? हाँ, तो सिंपल सा रूल हम यहाँ पे बना देते हैं कि जो माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू की कैटेगरी है, ठीक, इसमें जो पॉजिटिव वैल्यू, इसमें जो वैल्यू इंटरवल में लाई करती है उसके साथ प्रॉब्लम नहीं है, जो इंटरवल में लाई नहीं करती है उसमें मैं उसका वैल्यू निकालूंगा। हम्म, जैसे माइनस साइन, मुझे आंसर मिल रहा है minus sine let's say pi by six, ठीक है, सॉल्व करके, जैसे कि मैंने आपको बताया उसको सॉल्व करो जो भी मिलता है, सॉल्व करके मुझे आंसर क्या मिला, minus sine of pi by six. तो आप क्या करो, सब कुछ हटाओ और जो भी एंगल है उसके आगे माइनस साइन लगा दो, मतलब चाहे वो टेन का हो चाहे कोसेक का हो, आप वैल्यू लिखो और माइनस साइन लगा दो। और ये जो कैटेगरी है जीरो से लेके पाई, ठीक है, आ, मैं स्क्वायर ब्रैकेट नहीं लगाता हूँ, बस कैटेगरी लिख देता हूँ क्योंकि आ, कई आ, कुछ में ओपन है कुछ में क्लोज है। तो इसमें आपको जो भी वैल्यू मिलता है, जैसे कि यहाँ कॉस के केस में हमें क्या मिल गया था, फाइव पाई बाई सिक्स मिल गया था, ये उस इंटरवल में लाई करता है, फाइव पाई बाई सिक्स मतलब वन फिफ्टी ऑब्वियसली लाई करता है, है ना, सॉरी फाइव पाई बाई सिक्स। आपको आपको इसका आंसर फाइनली क्या मिला था, minus cos pi by six मिला था, ये मिला था। <clears throat> जब हमने सॉल्व किया था सेवन पाई बाई सिक्स को तो वो हमें फाइनली क्या मिला था, minus cos pi by six मिला था, ऐसे ही मिला था ना, cos of one eighty plus theta, है ना, वो फॉर्मूला लगा के हमने कॉस पाई बाई सिक्स या कॉस थर्टी निकाल, माइनस कॉस थर्टी निकाला था। तो इस कैटेगरी में जीरो से लेके पाई वाली कैटेगरी में अगर माइनस कॉस व्हाट एवर जो भी मिलता है, आप सब कुछ हटाओ, माइनस कॉस माइनस कॉट या माइनस सेक मिलता है, आप जो भी एंगल है उसको सिर्फ पाई से माइनस करके आप अपना आंसर लिख दीजिए। सिंपल सी ट्रिक है। हम्म, ये हमने देखा, एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं, ठीक है। तो ये आपको दिया हुआ cos inverse cos thirteen pi by six. हम एक काम करते हैं, इस थर्टीन पाई बाई सिक्स को स्प्लिट करते हैं, ठीक है। तो आ, मुझे मालूम है सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन, ठीक है, तो ये हो जाएगा two pi plus pi by six, ठीक है, यही आ जाएगा। थर्टीन पाई बाई सिक्स को two pi plus pi by six लिख सकते हैं। तो इसको फर्दर लिख सकते हैं कॉस इनवर्स कॉस ऑफ, या आ, हम लिख लेते हैं cos of two pi plus pi by six. अच्छा, टू पाई का मतलब है थ्री सिक्सटी, कॉस 360 प्लस थीटा होता है कॉस थीटा, तो हम इसको कॉस पाई बाय सिक्स लिख लेते हैं। तो कहने का मतलब ये, देखिए ये सिंपल सा क्वेश्चन है, बताने का मकसद मेरा ये था कि जब ये वैल्यू यहाँ पे जो भी है इसको जब मैं सिंप्लीफाई करके देखता हूँ, अगर इसके आगे पॉजिटिव साइन है फिर तो इसका आंसर सिंपल ये हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हमने जो तीन कैटेगरीज बनाई हैं, ठीक है, हमारे पास एक कैटेगरी है साइन, एक साइन टैन एंड कोसेक। दूसरी कैटेगरी हमने बनाई है कॉस कॉट सेक। हम क्या करेंगे, ये जो भी है इधर मेरे पास रेशो, इसको मैं सिंप्लीफाई करूंगा। सिंप्लीफाई करके लास्ट में मैं देखूंगा अगर मुझे पॉजिटिव मिल रहा है तो उस एंगल को एज इट इज़ लिखना है, चाहे यहाँ चाहे यहाँ, चाहे इस कैटेगरी का हो चाहे इस कैटेगरी का हो। बात समझ में आई? हाँ, लेकिन अगर नेगेटिव मिल रहा है, ठीक है, जैसे कि मैंने सॉल्व किया, अब मुझे माइनस साइन व्हाटएवर मिल रहा है, minus sine pi by four मिल रहा है, ठीक है, तो मुझे देखना है साइन कौन सी कैटेगरी में है, इस कैटेगरी में। तो इस कैटेगरी में आप क्या करोगे, जो एंगल है उसको एज इट इज़ लिखोगे और उसके आगे माइनस साइन लगाओगे। इस कैटेगरी का कोई भी क्वेश्चन मिलता है उसको सिंप्लीफाई करो, जो भी एंगल है उसके आगे माइनस साइन लगा दो। इस कैटेगरी का कोई भी क्वेश्चन है सिंप्लीफाई करो। अगर मान लीजिए मुझे सॉल्व करके minus cos pi by six मिलता, सॉल्व करो, अगर माइनस है तो एंगल लिखो, ठीक है, और उसके आगे पाई माइनस करके लिख दो बस। यहाँ पे सीधे सीधे एंगल के आगे माइनस लगाना है, यहाँ पे एंगल को पाई से माइनस करना है, वो हमारा आंसर आ जाएगा। और अगर पॉजिटिव मिल रहा है तो उसको आप एज इट इज़ लिखोगे, उसमें कुछ नहीं करना है, ठीक है। नेगेटिव मिल रहा है तो ये है, कैटेगरी वन में माइनस लगाओगे, कैटेगरी टू में पाई माइनस करोगे, सिंपल है। बस इतनी सी चीज़ आपने कर ली, आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, कोई टेंशन ही नहीं होगी, ठीक है।